हेलो दोस्तों, इस video में हम लोग बात करेंगे कि GST बिल कैसे बनाया जाता है। GST के साथ अगर जहां भी कोई आप कंपनी में या कहीं भी दुकान में आप काम करते होंगे वहां पे GST कटता होगा तो उसका बिल कैसे बनाया जाता है, उसका बिल कैसे बनता है, एक एक स्टेप को हम लोग इसमें देखेंगे। तो आप वीडियो को बिल्कुल स्किप ना करें। आप हमारे चैनल पर नहीं हो तो हमारे चैनल को अभी सब्सक्राइब करें, लाइक करें, अपने दोस्तों से शेयर करना ना भूलें। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं हमारे पास कुछ डेटा है जिसमें क्या है, आइटम है एंड उसके बाद क्वांटिटी है, रेट है। तो हम लोग को यहाँ पे निकालना क्या क्या है, टोटल अमाउंट निकालना है एंड डिस्काउंट भी आपको देना है वहाँ पे, ठीक है। दस परसेंट आपको डिस्काउंट देना है। टैक्सेबल अमाउंट जो Tax लग रहा है वहाँ पे, जैसे GST लग रहा है, एस GST लग रहा है, ठीक है। तो GST और डिस्काउंट वगैरह सारा चीज़ काट के आपका नेट जो फाइनल वैल्यू बन रहा है वो कितना का बन रहा है, तो ये सारा चीज़ हम लोग स्टेप बाय स्टेप इसमें देखेंगे। तो सबसे पहले हम लोग क्या कर लेते हैं कि क्वांटिटी और रेट दोनों को क्या कर लेते हैं, मल्टीप्लाई कर लेते हैं, ठीक है, ताकि कितना का ये हुआ वो लिख लेते हैं। तो इसमें नॉर्मल क्या हो रहा है कि गुना का फंक्शन लगेगा, ठीक है। तो गुना का फंक्शन क्या होता है, बराबर सम एंड उसके बाद आपको जहां से जहां जो एरिया को कैलकुलेट करना है उस एरिया को दीजिए एंड उसके बाद मल्टीप्लाई का सिंबल एंड फिर उसके बाद जो भी एरिया को मल्टीप्लाई करना है कुछ इस तरह से एंड ब्रैकेट बंद कर देना है, ठीक है, और इंटर कर दीजिए। तो आपका ये एक निकल गया एंड और उसके बाद क्या करना है कि नीचे पकड़ के आप इसको कुछ इस तरह से स्क्रॉल कर दीजिए, ठीक है। तो ये तो क्वांटिटी बाई टोटल निकला, ठीक है। अब टोटल हमको निकालना है कि किसी भी एक पर्सन का ये इनवॉइस होगा तो वो टोटल क्या है, तो ये टोटल वैल्यू को आप क्या कर दीजिए कि ऐड कर दीजिए, आपका टोटल निकल जाएगा। तो बराबर इसके बाद आपको सम देना है एंड ब्रैकेट स्टार्ट और कहाँ से कहाँ तक आपको जोड़ना है, एल थ्री से, ठीक है, एल फोर से, एल फोर से लेके आपको कहाँ तक जोड़ना है, एल इलेवन तक, ठीक है, एल इलेवन तक कुछ इस तरह से आपको जोड़ना है एंड इसको ब्रैकेट बंद कर दीजिए और इंटर करिए, ठीक है। दो लाख नवासी हजार चार सौ पचास रुपया जो बन के ये आ रहा है, ये टोटल अमाउंट बन के आ रहा है, ठीक है। ये जो वैल्यू हमारा है ये टोटल अमाउंट आ रहा है। अब इसके बाद आप अगर इस पे दस परसेंट का डिस्काउंट दे रहे हैं, वो टोटल अमाउंट पे दस परसेंट डिस्काउंट दे रहे हैं। जैसे अगर बीस रुपया का हुआ तो आप वहाँ पे दो परसेंट डिस्काउंट दे रहे हैं, तो आपका वैल्यू कितना बना, अठारह रुपया ही बना, दो रुपया तो आप डिस्काउंट दे रहे हैं ना। तो आप यहाँ पे दस परसेंट डिस्काउंट दे रहे हैं, तो डिस्काउंट कैसे निकलेगा, तो आपको नॉर्मल लिखना है बराबर एंड उसके बाद क्या करना है, टोटल अमाउंट को मल्टीप्लाई कर देना है दस परसेंट से, ठीक है। तो टोटल अमाउंट को कुछ इस तरह से आप यहाँ पे सिलेक्ट कर लीजिए एंड यहाँ पे आप मल्टीप्लाई का सिंबल दीजिए और कितना परसेंट से आपको देना है यहाँ पे डिस्काउंट, दस, और यहाँ पे आप सिंबल लगाइए परसेंटेज का, ठीक है, कुछ इस तरह से। और जैसे ही आप इंटर करेंगे तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि दो लाख नवासी हजार चार सौ पचास रुपया का दस परसेंट कितना हुआ, अट्ठाईस हजार नौ सौ पचास रुपया, ठीक है। तो टोटल अमाउंट तो यहाँ पे निकल गया ये कि ये हो रहा है।
अब इसके बाद क्या है कि टैक्सेबल अमाउंट, अब ये दोनों को काट के कितना बच रहा है, तो ये दोनों को क्या करना है कि नॉर्मल आपको टोटल अमाउंट और डिस्काउंट अमाउंट को आप घटा दीजिए। तो यहाँ पे हम लोग घटाओ का सिंबल यूज करेंगे, घटाएंगे इसको, ठीक है। तो ये वाले में से इसको हम लोग क्या करते हैं, नॉर्मल घटा देते हैं, ठीक है, और इंटर करते हैं। तो अभी अब यहाँ पे दो लाख साठ हज़ार पाँच सौ पाँच रुपया ये क्या हो रहा है कि इनका टोटल वैल्यू बन रहा है, ठीक है। अब इस वैल्यू पे GST लगेगा और एसजीएसटी लगेगा, ठीक है। तो उसको भी लगाने के लिए हम लोग नॉर्मल क्या करना है, जैसे अभी हम लोग यहाँ पे दस परसेंट डिस्काउंट दिए हैं, सेम इसी तरह से इसको भी हम लोग को करना है। तो इसमें क्या करना है कि बराबर देना है, ठीक है, बराबर देना है और इस पे मल्टीप्लाई नौ परसेंट डिस्काउंट लग रहा है ना, नौ परसेंट यहाँ पे नौ परसेंट GST लग रहा है, तो नौ एंड उसके बाद आपको क्या करना है, परसेंट का सिंबल देना है कुछ इस तरह से, ठीक है। तो तेईस हज़ार चार सौ पैंतालीस रुपया क्या लग रहा है, GST लग रहा है, ठीक है, सी GST लग रहा है। एंड उसके बाद अब एस GST भी लगेगा, उसको भी हम लोग को क्या करना है, फिर वैसे जैसे इसको कैलकुलेट किए सेम उसको भी ऐसे ही कैलकुलेट करेंगे। तो यहाँ पे भी वही देना है हम लोग को एंड इसके बाद यहाँ पे मल्टीप्लाई का सिंबल एंड उसके बाद नौ परसेंट इस पर भी लग रहा है, तो नौ परसेंट ये भी हो जाएगा एंड इसको हम लोग को क्या करना है, इंटर करना है, ठीक है। अब इनका नेट वैल्यू बनेगा, तो नेट वैल्यू कैसे बनेगा, ये टैक्सेबल अमाउंट में ये दोनों अमाउंट ऐड होगा, ठीक है, जो भी GST लग रहा है वो ऐड होगा और जो भी हम डिस्काउंट दिए हैं वो घटेगा, ये बात याद रखने का चीज़ है, ठीक है। तो अब हम लोग यहाँ पे फाइनल वैल्यू कैसे बनाएंगे, यहाँ पे बराबर का सिंबल देंगे एंड उसके बाद ये अमाउंट फिर प्लस, फिर उसके बाद ये अमाउंट फिर प्लस एंड इसके बाद ये अमाउंट, ठीक है, और इंटर करेंगे। तो ये हमारा क्या बन रहा है, इनका फाइनल वैल्यू बन रहा है, ठीक है। तीन लाख सात हज़ार तीन सौ पंचानवे रुपया इनका क्या हो रहा है कि टोटल वैल्यू बन रहा है। तो हम लोग ने क्या किया, फिर से एक बार रिकेप कर लेते हैं। सबसे पहले तो हम लोग ने टोटल निकाल लिया, कैसे क्वांटिटी को मल्टीप्लाई कर दिए रेट से, ठीक है, एंड उसके बाद सम का फार्मूला यूज किए और इसको टोटल वैल्यू निकाल लिए। अब डिस्काउंट देना है तो डिस्काउंट के जगह हम लोग क्या फार्मूला यूज किए, एल ट्वेंटी में मल्टीप्लाई दस परसेंट, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे हम लोग टैक्सेबल अमाउंट निकाल लिए घटा के, उसके बाद यहाँ पे GST और एसजीएसटी दोनों को ऐड करके जो वैल्यू बना है डिस्काउंट देके उसमें हम लोग ऐड कर दिए। तो इस तरह से हम लोग क्या निकाल सकते हैं GST invoice bill in Excel में। तो उम्मीद है कि आपको ये सारी चीज़ समझ में आएगा। तो ऐसे ही और वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को अभी सब्सक्राइब करें, लाइक करें, अपने दोस्तों से शेयर करना ना भूलें। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।